यहां पर देखो सर इसका expense ratio जो मुद्दे की बात है सबसे सर 0.2% कहा active mutual fund में 2% कहा passive mutual fund में 0.2% और safety security इसमें जादा देखो जिनको बहाने करने हैं वो बहाने करते ही रहेंगे कि एक बार पाईजा कोड़ी खोब हम कमाने लग जाएं तब जाके investing करना सुरू करेंगे लेकिन आज हम बात करेंगे 500 रुपे महिना invest करके करोनों का return कैसे बनाया जा सकता है SIP mutual fund के जरिए और ये भी जानेंगे कि SIP mutual fund के अलावा क्या कोई और option है हमारे पास इतना छोटा सा investment करके बड़ा return पाने का ठीक है साथ ही हम लास सेशन में कुछ लोग को confusion भी हुआ था जिसमें मुने smart SIP step up SIP की बात करी थी तो वह confusion भी आज हम धूर करेंगे ठीक है सबसे पहले एक चीज़ समझते हैं जर कि आपको न आपका पैसा लूटने के लिए मार्केट में बहुत सारे लोग लगे पड़े हैं कौन लोग लगे पड़े हैं होम लोन इमाई ऑफर आप जो भी website खोलो Facebook खोलो यह सड़क पर चल रहे हो बड़े बड़े बिल्डर बड़े प्रोजेक्स फ्लैट पर इतना discount यह इमाई हर आदमी चारा हर बैंक चारा है आपको होम लोन दिला दिया जाए फ्लैट ले लो वहीया जमीन ले लो यह ले लो है आसपास के दोस्तों ने खरेद लिया आइफोन खरेद लिया महेंगा फोन खरेद लिया अब यह सब चकाचाउन देख करके आपको मन कर रहा है आप भी ले ले मतलब यह सब लोग आपकी जेब से पैसा निकालने की कोशिश कर रहे हैं चाहे बैंक हो मॉल हो बड़ा ब्र कार हो दो भी नया कार आता है बड़े लोटिंगश रास्ते में आपके आते जाते कभी मन करता है यह यह हमाई करवा के लई सकते हैं मन करता है फिर बजेट में देखते हैं ले नहीं सकते हैं छोड़े अगले साल लेंगे वह यह कार वाले भी आपका पाइसा चूसने पर लगे हुए हैं सर चाहे सोसाइटी इंफ्लुएंस आप देख लो आपके पड़ोस वाले ने कार लिया य सर और के है इंस्ट परस्नल लोन आप आसकल तो बड़ा चल रहा है बही है परस्नल लोन इंस्ट लिए आप वो व एप क्रेडिट कार्ड्स यह करेड़ कारड़ वाले लग लगे बनेवालों क्रेट कारड भाईया मतलब समझाना में चाहरा हूं सर आप एक अकेले हो और आप इनकी चीज खरीदो और आपकी जेब से पैसा ये निकाल ले ऐसे में बहुत मुश्किल हो जाता है खुद पर सैयम रख करके खुद की समस्दारी को इस्तमाल करते हुए समझ बूज करके किस जगे पर हमें पैसा लगाना है किस जगे पर नहीं लगाना है कौन सी चीज खरीदनी है कौन सी चीज छोड़नी है यहाँ पर आज एक मिडल क्लास के लिए बड़ी समस्या बन गई है खुद पर सैयम रखना समझ बूज का इस्तमाल करना ना कि इन होडिंग्स इन एड्ड सोसाइटी इंफ्लेंस होकर के अपना पैसा किसी और जगे पर इसी जगे फलतू जगल लगा देना ऐसे में एक मिडल क्लास के परस्पेक्टिफ से गर बता बात किया जाए तो कौन-कौन से इंवेस्टिंग ऑप्शन है सर सर नॉमली रियल स्टेट इसको तो मैं काट देता हूं सभाफ हुँ मैं अगर मिडल किलास की बतारा हूं सिर मिडल क्लास के पाथ आज के टाइम में saving नहीं है और ऺचाष करने के सरत 2020 लाग 35 लाग 30 लाग 50 लाग है है अपने पास है अपने पास तो इससे बढ़िया कुछ नहीं बता देता हूं र सार इन्वेस्मेंड और रिएल इस्टेट में फिलाट दंग का प्लॉट चुनना आता है आप अगर वैसे विडियो करा वुआ है एक रियल इस्टेट पर और चाहते हो रिए इस्टेट पर डिटेल सेशन आपने बता देना एक रियल इस्टेट की पूरी ट्रेणिंग पर हम सेशन कर सकते हैं सब्सक्राइब दूसरा गूल्ड यह ठीक ठाक इन्वस्मेंट है ठीक ठाक है बहुत बढ़ियां तो नहीं लेकिन इसके लिए पैसा चाहिए वह भी नहीं होगा आपके बस स्टार्ट अप में पैसा लगाने के लिए यहां भी लाखों या करोडों में चाहिए वह भी अपने यह पर्षंट आप लोगे यह आपके पास option है ठीक लेकिन दिक्कत इसमें यह यह जो आपको return देते हैं उस से ज्यादा तो महंगाई कादर है यह आपको 6-7 परषंट दे रहे हैं उतने उस से ज्यादा तो महंगाई बढ रही है भाई यह नहीं 6-7 परषंट कुछ कुछ च सेशन में बात कर चुके हैं कि इसका परपस होता है सर इमेर्जेंसी फार्निक क्रेट करना इमर्जेंसी रात बेरात अगर आपको जुरत पढ़ जाए तब यह बहुत बढ़िया है तब तो इससे बढ़िया कुछ नहीं है लेकिन बात हम जहां कर रहे हैं इन्वेस्टिंग की रिटर्न की तो यह तो बड़ा घटिया चीज है फालतू चीज है इस से दोड़ी कुछ होगा फिर पीपीफ में चले जाओगे पोस्ट ऑफिस में मंतली इंवेस्मेंट करने लग जाओगे क्या देंगे सर छे परशंट साथ परशंट फिर मैंगा इदर के बराबर भी नही तो वहां भी रेट उफ रिटर आप देखोगे तो 6 परशंट 7 परशंट 5 परशंट परसंट पास पास इमिलेगा मतलब इंफलेशन बीट तो वहां भी नहीं हो रहा है मैं इंवस्टमेंट के परसपेक्टिव से नहीं इन तो इन सरासर गलत है ठीक है उसके बाद आता है स् पर दर लगता है काउन सी गमने डूब जाए मापाइस बात रूब जाएगा जानकारी नहीं है इंटेलिजेंस नहीं है समझ नहीं है पढ़े नहीं हो समझे नहीं हो तो स्टॉक वाले मांकेट वाले भी ऑप्षिन छोड़ दो बचता है एक ही भाईया ऐसाईपी मीच्वल फ सब्सक्राइब कर लेकिन जब तक सीखें नहीं हो जब तक पैसा नहीं है तो इन सब जगहों पर जाना बेकार है तो भाईया मीच्वल फंड एसाईपी का लावा ऑप्षिन क्या है तुम्हें पास चचा जला यह बताओ लास सेशन में स्टेप एसाईपी के बात कर रहे थे कि स्टेप एसाईपी हर साल आपको 10-10 प्रशंट थोला थोला बढ़ाते रहना चाहिए और हमने साथ में इंफलेशन की जरा बात कर ली कि अगर आप 40 साल बाद आपको 15 करोड मिल रहा है तो उस 15 करोड की इंफलेटेड वैल्यू महेंगाई के हिसाफ से एडजस्ट करके व लगाओ चाचा मेरी बात सुनों कि इंफलेशन का परभाओ कौन से इंवेस्मेंट पर नहीं होगा रिल एस्टेट पर नहीं होगा आपके फड़ी पर नहीं होगा कहा नहीं होगा महेंगाई से कहां बच जायोगे चचा तो SIP कर जब मैंने केल्कुलेट करके आपको बताए कि अभी साब आब बताता हूं उस पर lateral बद करता हूं कि इंफलेशन कब हमें ज्यदा मारता है कब हमें कम मारता है इंफलेशन से कैसे बच सकते हूँ यह वह बताता हूं ठीक है अब ज़रा पर आते हैं सर यह देखो मैंने खोल रखा है SIP कैलकुलेटर लास सेशन वाला ही पहले एक्जामपल ले लेते हैं उसके बाद हम 500 रुपे के साब से भी बात करेंगे यहां कि भी पहले लेते हैं सब्सक्राइब करेंगे हैं सब्सक्राइब करेंपन के अलब यहां उसके पांदरा करोड परुक्राइब तो यह निकल के आया कि आपको पूरा थाई-पंदर करोड लेकिन उसकी जो अवकात रहेगी आज जितनी आवकात थाई-करोड की है ना आज आपके मन में जितनी आवकात तो अब एक चीज आवर समझना सर हमने जब 40 साल लिया था तो साढ़े 15 करोड में रह गया था मतलब लगभग आप देखो तो 20 परसेंट के असपास लगभग 20 से कमी हुआ लेकिन लगभग आप 20 परसेंट माल लो मतलब 20 परसेंट पैसा बचा यह मैं कहना चाहरहे हूं अब दिको मैं क्या कर रहा हूँ इसको 20 साल कर देता हूं हटाओ इसको और इसको हम कर देते हैं 20 साल सर 20 साल में देखना 33,00,000 रुपए आपको मिलेंगे 15% के इजाब से अगर 5,000 रुपए आप 20 साल तक डालते हो खेल देखना सर अगर हम अच्छे inflation adjusted है अगर inflation adjust हम नहीं करते हैं तो यह कितना return मिलेगा सर 75,00,000,000 की value जो होगी 20 साल बाद लगबग 33,00,000 होगी लगबग आपका जो पैसा बन रहा है उस पैसे का value आज के हिसाब से 20 परशन बच रहा है लेकिन 20 साल बाद उस पैसे के value जो आपको मिलने वाला है 75,00,000 अभी हमने देखा ना सर 10 साल में यह पैसा हमारे को अगर हम 10 साल के लिए करते हैं साइपी तो अपने को लगबग कितना मिल रहा है 13,00,000,000,000,000 मिल रहा है लेकिन अगर इसको inflation adjust करो महिंगाई के हिसाब से तो 13,00,000,000 का 9,00,000,000 बन रहा है पैसे की आवकात उतनी घटी जा रही है तो आप मिस्स आतर लोग तो कहो गया फिर काम करते हैं सार 5 साल के लिए साइपी कर देते हैं नहीं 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 करो क्यों करबे मत करो महंगाई के कोई असरे नहीं होगा अपने जो पैसा कमा रहे हो खापका कर गर खतम कर दो उसको महेंगाई हमको कोई भरके नहीं पड़ रहा है लेकिन कल को जब 10 साल 15 साल बाद पैसा जब जरौत पड़ेगा कहां से लाओगे अरे महेंगाई के चक्कर में हमने तो एस एपी किया ही नहीं था सर महेंगाई से बच नहीं सकते आप साइपी हो या दुनिया का कोई भी इन्वेस्मेंट हो कमाई हो किसी बिसुलाइब पर आपके पास पैसा आ रहा है महेंगाई का असर तो होगा सरुस्पर लेकिन महेंगाई के डर से में इन्वेस्मेंट ही ना करें क्या बुद्धी सब गई है अज बहुत सब्सक्राइब कमेंट किया था इसलिए मैं इसे समझा रहा हूं कि सर्म पैसे वेल्यू कम रहे जाए इसलिए मैं इन्वेस्मेंट करवे ने करेंगा मत करो खापका के अउड़ा दो सब फिर कल को जरत पड़ेगी तो मंगना दूसरे से लोन लेने जाना लोन लेने तो माहिर होई गया आज का मिडिल क्रास हमारा हम भी मिडिल क्लास है हम आईसे आलग है इसा नहीं बोल लें ल लोन की हमारी requirement अलग है समझ बूज करके ठीक है इतना समझ में आ रहा है मेरी बात इतनी बात समझ में आ रही है मेरी ठीक ना तो inflation से घबराना ना अब आज़ा उसर 500 रुपया वाला 500 रुपय के साइपी calculator के लिए हम कहा गए अब मैंने खूल लिए सर एंजल वन अब एंजल वन पर आपको जला दिखाता हूं इस काल्कुलिटर का इस्तेमाल करके कि हम 500 रुपय महिना अगर इंवेस्ट कर रहे हैं तो उससे हमारे को एक करोड का रिटर्न अगर निकालना है एक करोड रुपय मेरे को चाहिए तो कितना समय लगेगा मेरे को एक करोड हाँ इंफलेशन का इंपक्ट महां भी होगा ठीक 500 रुपय मैं लगा रहा हूं सर अगर 30 साल के लिए मैं इंवेस्ट कर रहा हूं और रेट ऑफ रिटरन आप लगबग 15% एक्सपेक्ट कर सकते हो लांग टम में मिच्वल फंड में किस तरह के डाउनलोड करना है हमने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है क्योंकि उसी पर मैं आज को आज आज को नहीं आपको आज डेमो भी करके दिखाऊंगा अगर 15% के हिसाब से मिलते हैं सर तो 500 रुपया अपना कितना बन रहा है 35 रुपय हमारा इंवेस्टमेंट अमाउंट सिर्फ 1,80,000 रुपय जो हमने दिया है वो सिर्फ 1,80,000 दिया है बदले में 33,000,000 हमको एड़ करके मिल रहा है तो टोटल रिटर्न 35,000,000 रुपया बारा है सर हम अगर इसी को 40 साल कर देते हैं चालिस सार अगर हम इसको कर देते हैं तो चालिस साल कहा है चालिस हुआ क्यों नहीं अच्छा चालिस साल के लिए मैं दूसरा एसाइपी अच्छा यहां पर तो होगा ना इसमें साइदिया लेता होगा कैलकुलेटर वाले में मान बैठे है चालिस साल के लिए कोई कर भी नहीं करेगा है छोड़ो मार गोली लेकिन करना चाहिए विया सही इनिवेस्मेंट वही होता है जो जितने लंबे से लंबे पिरियोड के लिए हो 40 सा अगर हम लेता है 500 कर देते हैं 500 हमने कर दिया 15% के हैसाब से 9 तो सर 1.6 करोड बन जाता है 1.5 करोड रुपए यह 500 के ताका थे सर सर पाँंचسो रुपए आपका 1.5 करोड बन जाता है 40 जो दस साल पहले 30 साल में 35 लाग था लेकिन इसका इंफलेशन के हिसाब से अगर द मतलब 23 लाग जितनी आउकात आज 23 लाग है ना जितना आज आप ताज 23 लाग को बड़ा समझते हो वो उस समय समझो मिलेगा देड़करोड ही लेकिन उस देड़करोड की आउकात 23 लाग रहेगी ठीक है अच्छे इसके लिए हमने स्टेप आप साइपी की बात करी थी लास सेशन आप देख लीजिए अगर आपने नहीं देखा तो में लिंक उसका छोड़ देंगे स्मार्ट एसाइपी वैसे भी सागर सिना स्मार्ट एसाइपी आप सर्च करोगे वही सेशन वही वीडियो आपके सामने आएगा ठीक है अब जड़ा बैक हम चलते हैं तो यह 500 पैसे समझ गए वह एक कोड़ कोड़ बनाना है तो 500 पैसे ऐसे बनता है लेकिन अभी अभी बहु है कि आपके जो की फंड मैनेजर मेनेजक करते हैं जिस भी कंपनी में पैसे लगाते हो जो भी मित्युल फंड चूज करते हो वहां पर कोई फंड मैनेजर बैठा होता है एक'ह स्पट्ब पैसा किस तरह के शेयर किस तरह के कंपनियों में जाना चाहिए वो डिसाइड करेगा अगर उसका डिसीजन गलत हुआ तो नुकसान आपका है उसका डिसीजन सही हुआ तो फाइदा आपका है दोनों जगे आपका है लेकिन वो अपना कमिशन तो लेगा भी है जिसको expense ratio कहते ह है अभी आता हूं आगे उस पर भी दूसरा mutual fund होता है जहां पर fund manager होता तो है लेकिन fund manager का दिमाग नहीं चलता दिमाग इसलिए नहीं चलता क्यूंकि यह किसी ना किसी index की copy होती है हमने index जैसे हम index fund की मानलों बात कर रहे हैं तो index fund एक passive fund है index fund क्या है index हम समझते हैं निफ्ट percentage पर किया जाता है जो percentage जिस तरीके से अलोकेटेड उस index में है सेम तो सेम उसको copy करता हुआ एक fund बना जाता है उस fund में वहीं सारी कंपनिया होती है तो चूकि वह index में यानि कि वह टॉप की 30 कंपनिया टॉप की 50 कंपनिया है तो उनके हिलने डूलने के chances कम है वह कंपनिया देखो इतनी बड़ी कंपनिया है कि उनके हिलने डूलने से देश की economy हिलती दूलती है तो आप ये सोचना थोड़ा सा मुश्किल है कि उनमें से कोई company बरबाद हो जाएगी हाला कि safety security यहां पर बढ़ जाती है कि उन टॉप की 50 company जैसे index में निफ्टी में टॉप की 50 company है उन पर इसलिए index better option है mutual fund में active mutual fund में क्या है fund manager पर depend करता है अगर उसका दिमाग खराब हुआ उसकी calculation खराब हुए तो नुक्सान बुक्त होगे यहां पर तो पता है वह यह टॉप के 50 company हमारा पैसा लग रहा है तो टॉप के 50 company हैं तो वह यह क्या जो भी वहाँ जैसा decision होगा वह टोट वरी निफ्टी इंडेक्समंड में आपको इसलिए करना चाहिए जर निफ्टी का ग्राफ अगर आप देखो तो पिछले 22 साल में हाला कि सेंसिक्स में भी कर सकते हो किसी में भी कर सकते हो जो भी करो index करो ग्रोथ लंबे समय में एक चिस्टों शियूर हो जाती है मिलनी है शार्ट टम में अप डाउन अप डाउन होता है लेकिन लंबे समय में ग्रोथ मिलना ही मिलना है तो मेरी preference हमेशा ही मुच्वल फंड में passive mutual fund की रहती है active mutual fund की कम रहती है हाला कि active mutual fund में एक चीज़ ये भी है कि कई बार ज्यादा return मिल जाता है इसमें अगर हम long term में 15% expect कर रहे हैं तो वहां हो सकता है 20% return मिल जाता है लेकिन data ये भी कहता है कि 80% mutual fund इसके बराबर भी index fund के बराबर return नहीं दे पा रहे हैं तो हम उसमें क्यों जाएं उसमें रिस्कवी जादा एह उसमें कमिशन बे जादा जाता है expense ratio ज्यादा लगता है इसमें ज्यादा इसमें e तो इसलिए इसकी preference मेरी ज्यादा रहती है तो आगे एक सवाल ये उठता है कि क्या हमें अपना पूरी टाकत पूरा इंवेस्मेंट साइपी में लगाना चाहिए नहीं से पहले आपको एक चीज़ करना चाहिए साइपी में किया हुआ सारा पैसा प्लस आपके जमा पुझी जो भी इदर उदर होगी सारा का सारा पैसा आप चाहोगे कि हॉस्पिटल में चला जाए वैसे भी आज देश की हालत यह है सर के 90 परसंट जनता सर्फ एक बड़े हॉस्पिटल बिल से पीछे है गरीबी रेखा से निचे आने के लिए यानि कि एक बड़ा हॉस्पिटल बिल का जुरत पढ़ाना सर गरीबी रेखा के निचे 90 परसंट लोग ऐसे हैं इसलिए हेल्थ सबसे जरूरी है सबसे पहला investment आपका यह दो ना होना चाहिए उसके बाद SIP पराना सवार उठता है आप कहां से लिए आ जाए हो भी बता देता हूं सर यह policy बजार के हमने स्क्रीन खोल ली है policy बजार का link भी हमने description में दे रखा है आप calculate करना चाहो कितना premium आएगा था हमने description में दे रखा है policy बजार से लेने के कुछ फाइदे यह है सर जैसे 30 मिनट में claim support आपको देती है policy बजार 120 से जादा शेहरों में हर कस्टमर के लिए एक dedicated relationship manager है कल को जुरत पढ़ती है तो चौबीस घंटे claim assistance करते हैं यह और तीस मिनट में guaranteed claim settlement कराने का इनका website पे इन्होंने लिख रखा है guaranteed instant policy issue हो जाता है अब यह सारे form बढ़ करके मैं जरा आगे बढ़ जाता हूं आगे बढ़ने के बाद यह screen आती है तो अब देखो एक line से बहुत सारी company आ गई अब इसमें से कौन सी company चुनी जाए तो मैं उसके लिए कहता हूं सब्सक्राइब का इस्तेमाल जरूर करो यहाँ पर इस्तेमाल करो सबसे पहले short buy है तो यह रहने दो उसके बाद cover कवर आपको कितना चाहिए वो चुन लो सर बास्ट नौ लाग दस से बीस लाग कितना cover होना चाहिए तो सर आज के समय में पांच से पांच लाग साथ लाग के नीचे तो hospital का बिल आता नहीं कोई धंकी बिमारी या फिर कोई भगवान ना करे एक्सिडेंट बगरा कुछ सामना करना पड़ा तो पांच साथ लाग रोपे से कम का बिल आज के टाइम में बनता नहीं है अंटी लले साब बहुत ही छोटे जगह रहते हो या फिर वहां छोटा hospital है तो लेकिन ठीक ठाक से शहर में जाओगे में यह सारे ही चेक करना मेरे हिसाब से ज्यादा सही है उसकी विए से थोड़ा सा प्रीमियम बढ़ेगा लेकिन रिस्क भी अच्छा खासा कवर हो जाता है प्रीमियम पर मंथ आपको कितना देना है यह मेरे हिसाब से शॉट लिस्ट मत करना नो प्रिफरेंस रखना अधर लिमेंटेशन बन जाती है या फिर पैसे की बहुत ही जादा तंगी है कि नहीं भी आम तो 2000 रुपे महीं जादा रही नहीं सकते तो फिर चुन लेना इसमें से कोई ठीक है तसलिक कर लेना पोर्टेबिलिटी न्यू प्लैन आपको लेना है इक्जिस्टिंग डिजीज इसम कंपनी की पर मंद का प्रीमियम भी आजाता है लेकिन इतना कुछ देखने के बाद भी अगर समझ में नहीं आए कंफ्यूज है तो शेडियूल कॉल बैक एक कॉल बैक कर लिजे पॉलिसी बजार की टीम आपको कॉल पे सब कुछ समझाने की कोशिश करें और फिर भी नहीं स से लो रिसुक थे घुट्ने भी समाल काप फरण चुंते हो निक्टक लिस्ट में लिघा हुं यह सब के समाल के सब खाएज रिस्ट वाले जितने भी कपंड प्रण olduğunu सब मोटा मोटी कम होता है यह फ्लक्टवेशन ज्यादा होता है लॉंग टम में 15 साल से उपर अगर आप देखो तो 15 के उपर मिल जाता है सर दस से 15 साल के यह आप देखोगे लगभग 12 के असपास का रिटन होता है सर हाई रिस्क वाले में जस्ट उल्टा होता है शॉर्ट टम में यह बहुत जादा देंगे बहुत जादा स्मॉल कैफ वगरह में देखोगे आप काल्कुलेटर यूज करी सकते हैं अभी दिखा भी दूंगा लास्ट मैपको दस से पंदरह साल में जाओगे तो पंदरह पर जाओगे सर बारा परशंट आप देखो कि जितना लंबे डिरिशन के लिए समॉल कैफ फंड मैंजर्ज के पास प्रेशर ज्यादा होता है स्मॉल कैफ है एक चिस्तों क्लियर रिस्क जादा है रिटर्न जादा निकालने के चक्कर में वह कई बार उल जुल कंपनियां पकड़ देते हैं उसमें से कई कंपनिया तो पंदरह बीस साल में तो उसका इंप स्मॉल Rich का मतलब यह क्या हमने दस लिख रखा है संटी नहीं हो जाएगा धीन शॉज्बर हो और जो भी हम मिच्वल फंड चुनते हैं दो तरह कि आपको मिच्वल फंड यह सब चीज़े वर्ड ना नाम में आपको मिल जाएगा unforgettable fund growth plan या dividend word तो निहीं मिलेगा IDWC करके word आता है वह word मिलेगा आपको growth और dividend में आपको हमेशा growth वाला चुनना चाहिए सर क्या difference होता है growth fund जो होता है अधिए फंद में दो साल पे तीन साल पे साल बर के बाद कई सारे फंड बैनेजरस डिवीडेंड स्लिञेज करते हैं डिवीडेंड समस्ते हुना कुछ रिटर्न परसेंटेज वह आपको ऐसा गिफ्ट मालोक डिफ्ट देते हैं तो जब वह गिफ्ट आपको लोटा दिया पै इसे को छोड़ते हो वह उतना सदा compound होता है तो उसका कुछ भाग निकाल कर आपको वापस दे दिया आता है तो वह पैसा तो compound होने का मौका मिला नहीं लेकिन growth plan में क्या होता है वह जो डिविडेंड बना वह जो return बना वह उसी में एड़ कर दिया आता है उसको भी compound होने का क्योंकि डायरेक्ट प्लान में expense ratio याने की commission जो मिचल फंड वाली company को जाता है वो कम जाता है अगर उधर 2% जा रहा है सेम ही fund सेम ही company का सेम फंड अगर उधर 2% जा रहा है तो इधर देड़ परसंड जाएगा सर यह देखना और 0.5% भी लंबे duration में बहुत बढ़ा बनता ह है सर याने की एक करोड़ा रिटरन बन रहा है तो एक करोड़ा का रिटरन का अगर 0.5 भी लगा हो तो कितना बन रहा है उसके बाद होता है इक्विटी देखें डेट फंड देखें है hybrid fund देखें इक्विटी कौन सा होता है इस्टॉक मार्केट वाली company जो है जतने हीवरियट मैं एक फंड है लेकिन पाइब्स क्रणहें होता है तो पूछ टोड़ी भी मुझे बात कर रहे हूं तो मुझे तो मझे तो मुझे यहां आता है अगर फंड की बात मुझे इसमें हम जाता है उसके बाद expense ratio में खेल सर mutual fund में इसी का है mutual fund अगर अगर मारता है na mutual fund का कुछ side effect है na mutual fund के पीछे अगर कुछ ऐसी चीज़े जो आप से छुपाई जाती है जिसका सबसाद प्रभाव आपके पैसे पर पड़ता है na तो वो यह है सर सर 2-3% expense ratio लगता है आपके पैसे पर आप profit कमाओ लॉस कमाओ उससे mutual fund वाली company को कोई फर्ट नी पढ़ता आपका जो पैसा जा रहा है उनके पास उससे 2-3% यह निकाल लिया करेंगे यानि कि 2-3% कितना बड़ा मांट है सर कल को जब एक करोड का return बनेगा तो उसका 3% भी 3,00,000,000 रुपए होता है सर उसके पहले जब 90,000,000 रिटन बन रहा होगा उससे एक साल पहले क्योंकि हर साल लेंगे यह हर साल 2-3% लेंगे यह आप profit कमाओ लॉस कमाओ उससे मतलब नहीं यह तो लेंगे यह बड़ा अमाउंट बड़ा डेंट मारता है आपके पैसे पर तो मुच्वल फंड में इंवेस्ट करने टाइम पर आपको हमेशा ही यह देखना चाहिए कि कम से कम हो सर एक्टिव मुच्वल फंड में हमेशा यह 2-3% के आसपास होता है पैसिव मुच्वल फंड जिसकी हम इंडेक्स फंड की बात कर रहते हैं सर इंडेक्स फंड में 100 गुना कम होता है इधर अगर 2% लग रहा है उदर 0.2 लगता है 0.3 लगता है तो इतना फर्क पड़ जाता है पैसिव में और पैसिव में तुड़ा रिस्क भी अपने को कम है है तो हम पैसिव मिच्वल फंड में क्यों आ जाए यानि के इंडेक्स फंड की बात कर रहो उसमें क्यों रजाए वह कहीं जादा बहतर है ठीक अब आके बड़ो अब मोबाइल फोन पर आपको जरा मैं चेक करके दिखाई देता हूं ओके मेरी स्क्रीन अगाई आपके सामने एंजल वन मैं खोल लेता हूं ठीक है सो एंजल वन खोलते ही सर यहां पर हमारे को जाना है मिच्वल फंड वाले में ठीक है हम इस पर क्लिक कर देते हैं अच्छा यहां पर केटेगरी बहुत कुछ है यह मोस्ट बाट अन एंजल वन मिलता है तो इसमें अब कौन साब चुना जाए अगर आपको निवेस्ट करना है तो निफ्टी इंड़ेक्स सर्च करते यह अपने को 25 तो इसमें अब कॉन सा चुना जाए इसमें सर ऐसे तो कोई भी ले सकते हो लेकिन जो अब इसमें कंपनी चूज करने की बात है जो रेलाइबल कंपनी आपको लगती जो अच्छी कंपनी आपको लगती आप उसको चूज कर सकते जैसे एक्सिस है SDFC है, कोटक है, यह सब बड़ी कंपनी है, उपर SBI भी है, SBI पर मैं क्लिक करूँ, यहां पर देखो सर इसका expense ratio, जो मुद्दे की बात है सबसे, सर 0.2%, कहां active mutual fund में 2%, कहां passive mutual fund में 0.2% और safety security इसमें जादा, top की 50 company हम अपका पैसा लग रहा है, तो हम इसमें करेंगे न, अच्छा, और चीज़ें दिखा देता हूँ, यहां देखो सर, nifty index fund direct plan, direct और regular की बात करी थी, growth plan, growth और dividend की बात करी थी, तो अपना सारा parameter यहां पर सही जा रहा है, तो हम इसमें करेंगे, कैसे आपको, आप कोई भी company चूज कर सकते हो, मेरे recommendation ऐसा बिल्कुल मत समझना, ठीक है, बट लेकिन जो भी चूज करो, direct होना चाहिए, growth होना चाहिए, expense ratio कम से कम होना चाहिए, nifty index fund हो तो जादा अच्छा है, ठीक है, अब आओ नीचे, इसमें देखो यह क्या दिखा रहा है, ठीक है, और नीचे आकर की कुछ और सीचे हम देख लेते हैं, minimum आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं, 500 रुपिये से, 500 रुपिये से कम नहीं ले गाई, यह कान पकड़े का भागा देगा, भागा है, इस इतना पैसे नहीं, 500 रुपिये से कम सकम चाहिए, ठीक है, और ग्यारा साल से हैं, यह मार्केट में, लॉक इन पीरिए, यह अच्छी बात है, लॉक इन पीरिए निल है, मतलब कभी भी निकाल सकते हो, कभी भी, आला कि यह सबसे बूरी बात है, सर, SIP लंबे पीरिड के लिए होता है, लंबे पीरिड की डेफिनेशन मेरे इसाब से 15 साल से जादा, जब लॉक इन पीरिए नहीं हो, तो आतमी कभी भी निकाल लेगा बिना कोई फाइन, बिना कोई चार्ज के न, यह नहीं होना चाहिए, लेकिन ठीक है, कुछ लोग को फ्रीडम चाहिए, मेरा पैसा में कभी भी निकाल लो, तो उनके लिए अच्छा है, ठीक, आ पर ध्यान से लिखा हुआ है, for exit within 15 days from the date of allotment, जिस दिन से आपको फंड मिला, अब कई बार क्या होता है, आपने अभी पैसा लगाया, तो तुरंत नहीं मिलेगा, कल मिलेगा, परसो मिलेगा, या आज शाम को मिलेगा, समय लग जाता है कई बार, allotment होने में, तो जिस दिन आपको allotment हुआ, उसके 15 दिन के अंदर आप अगर निकल रहे हो, तो 0.20% आपके फंड जितना पैसा है, उस पर लगेगा, 15 दिन के अंदर अंदर, लेकिन निल, अगर आप 15 दिन के बाद, exit कर रहे हो, मतलब बेच रहे हो, तो कुछ नहीं लगने वाला, अच्छी बात है, 15 दिन के अंदर निकलना है, तो कर क्यों रहे हो, मत ही करो ना, ठीक है, तो बात यह सब भाया, हाई रेस की लिखता है, अच्छी यहां पर holding by sector आप देख सकते हो, holding by sector मतलब किन किन sector की company इस fund में है, आप अगर right side यहां पर click करोगे top holding, तो आपको company भी देखी जाएंगी, इस तरीके से आप सारी company भी देख सकते हो, कि आपका पैसा किन किन company में कितने कितने percentage से जा रहा है, अच्छी बात यह है, कि आप चाहो तो खुद का index fund बना लो, expense ratio कुछ ना देना उसमें, 0.2 जो जा रहा है, वो भी नहीं लगने का, आपका जो exit low लगता है, 15 दिन में exit करन सकते हो, यहीं angel one पे, आप खुद का share ख़िते चले जो इतना बन गया, आपका खुद का index fund, उसमें फ्रीडम रहेगे, कभी कोई एकाथ share निकाल करके आप बेचना चाहो, बेच दो, इसमें तो एकाथ share निकाल के नहीं बेच सकते हैं, पूरा fund से exit होगा, ठीक है, तो आप और भी कर सकते हो, या फिर जो बेस्ट तरीका है, share market के knowledge लो, analysis करना सीखो, खुद share में invest करो, ठीक, इतनी बात समझ में आ रही है, और को समझाएं, लाइक है इसमें, और कुछ नहीं है, तो मैं screen को कर देता हूँ, off, तो I hope आज के session में आपको बहुत को समझ में आयोगा, SIP सारे सवाल को हमने कर दिये, clear, step up SIP, एक पर फिर से repeat कर देता हूँ, कर लास से नहीं देखा, step up SIP क्या होता है, हर साल, थोड़ा बहुत amount उसमें add करते रहोगे न, तो इन compounding, compounded way में, आपको long term में बहुत बढ़ा return निकल के आता है, जैसे आप 500 रुपे परमंट डाल रहे ह कभी यह app आपको restrict नहीं करेगा, अच्छा, वो जब आप बढ़ाते हो तो आप calculator पर खुद से चेक कर सकते हो, last session में में करके दिखाए था, खुद से चेक कर सकते हो, कितना बड़ा impact पड़ता है, सिर्फ 10% बढ़ाने से, 15 साल बाद, 20 साल बाद, 30 साल बाद, बहुत बढ़ होना चाहिए, before SIP, आपका पहला insurance, पहला investment, insurance में होना चाहिए, ठीक है, तो और कुछ तो नहीं बचा, सरको समझा दिया, फिर भी कुछ बचा हो, तो comment box में मुझे लिखके बता दो, आने वाले session में, सवाल में pick करी लेता हूँ आपका,